Dear student, today we will learn about between ये डिफरेंट देखेंगे आज हम, difference between delirium and dementia. Okay, यानी कि डिमेंशिया और डेलीरियम में क्या अंतर है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो डेलीरियम क्या होता है? Sometime call acute confusional state, मतलब ये जो डेलीरियम होता है ये एक अक्यूट स्टेट होती है और एक कन्फ्यूजनल स्टेट रहती है, यानी कि भ्रमित, यानी कि हर समय भ्रम सा बना रहता है। और जो डिमेंशिया होता है वो क्या होता है? Dementia are the most common के कॉज ऑफ कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट, यानी कि जब ब्रेन में कुछ इम्पेयरमेंट होता है तब डिमेंशिया कॉज होता है, ठीक है। तो ऑल the affective जो डिसऑर्डर्स होते हैं, जैसे कि ये जो होता है डिमेंशिया जो होता है वो कॉग्निटिव ब्रेन इम्पेयरमेंट की वजह से होता है, ठीक है। हालाँकि जो ये डिप्रेशन होता है ना, कभी-कभी इसको भी इसमें हम लोग वो कर लेते हैं कि ये ये जो ये जो डिसऑर्डर होता है ये भी इसी का, ये भी कॉज कर सकता है डिमेंशिया को, can cause disturb cognitive function, यानी कि जो डिप्रेशन होता है ये भी क्या कर सकता है, जो हमारा ब्रेन, जो भी हमारा कॉग्निशन फंक्शन है रिलेटेड टू द ब्रेन, जो भी हम वर्क करते हैं वो भी क्या हो सकता है, डिस्टर्ब हो सकता है। Okay, then delirium and dementia are the separate disorder, ये दोनों क्या है, अलग अलग हैं, यानी कि डिमेंशिया में अलग कुछ होता है, किसी और कारण से होता है, डिमेंशिया अलग कारण से होता है, और लेकिन ये दोनों ही अलग हैं, पर फिर भी क्या होता है, but are the some sometime difficult to distinguish, ठीक है। लेकिन फिर भी दोनों अलग अलग हैं, दोनों की कैरेक्टरिस्टिक्स अलग अलग है, लेकिन दोनों में अंतर करना मुश्किल हो जाता है कभी-कभी, ठीक है। In both cognition in disorder however the following help distinguish them, ठीक है। कुछ ऐसे स्टेप्स हैं जिसके द्वारा हम इन दोनों को क्या कर सकते हैं, कॉग्निशन डिसऑर्डर्स को अलग-अलग समझ सकते हैं कि ये किस तरीके का डिसऑर्डर है। तो डिलीरियम क्या करता है, इफेक्ट करता है मेनली अटेंशन एंड अवेयरनेस को। डिलीरियम में ज़्यादातर जो अवेयरनेस होती है और अटेंशन होता है, यानी कि एकदम से जो उनकी जो काम करने में उनको किसी चीज़ में मन नहीं लगेगा, अटेंशन नहीं रहेगा उनका, यानी कि एकाग्रचित्त नहीं हो पाएँगे, अलर्ट भी नहीं रहेंगे, तो ये होता है डिलीरियम में। और डिमेंशिया में क्या होता है कि इसमें अफेक्ट मेनली मेमोरी, यानी कि जो हमारी याददाश्त होती है उस वो अफेक्ट करती है ज़्यादातर इसमें डिमेंशिया में, और अदर कॉग्निटिव फंक्शन, और भी कुछ जो हमारे रिलेटेड टू ब्रेन है वो अदर जो फंक्शन होते हैं वो भी डिस्टर्ब हो सकते हैं। तो अदर स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, also help distinguish the two disorders. ये जो दोनों डिसऑर्डर हैं इनको कुछ और कैरेक्टरिस्टिक्स के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, समझ सकते हैं, जो कि मैंने ये दोनों के बीच में टेबल बनाई है डिफरेंट को देखने के लिए, वो आप देख सकते हैं। इसके बाद हम दिखाई पढ़ेंगे उसको भी। तो delirium is typically cause by the acute illness और मेडिकेशन एंड और रिक्रिएशनल ड्रग टॉक्सिसिटी। तो जो डिलीरियम होता है वो अक्यूट कंडीशन होती है, और मतलब उसमें क्या होता है कि वो अक्यूट इलनेस होती है, सडनली स्टार्ट होती है वो, या फिर वो कोई मेडिकेशन की वजह से हो सकती है। रिक्रिएशनल ड्रग्स, रिक्रिएशनल ड्रग्स मतलब जो मनोरंजन के लिए ली जाती हैं, कुछ ऐसी सडेशन सडेटिव ड्रग्स जो लोग लेते हैं ना, जैसे बोलते हैं ड्रग एडिक्ट टाइप, इस तरीके की कुछ मेडिकेशन ली हो तो वो कभी कभी क्या हो जाती है, लाइफ थ्रेटनिंग हो जाती है, यानी कि अपने हार्म कर सकती हैं आपकी लाइफ को। तो ये ये जो होती है इसकी वजह से के वजह से भी ये सिम्टम दिखने लगते हैं कुछ कुछ। और ये क्या होता है, रिवर्सिबल होता है, यानी कि इसको ट्रीटमेंट दें तो ये सर ठीक भी हो सकता है। और जो Dementia होता है is typically cause by the anatomical change in the brain. तो जो Dementia होता है वो किसकी वजह से होता है, जैसे मैंने बताया ब्रेन की कोई ना कोई स्ट्रक्चर प्रॉब्लम, ठीक है। तो ये एनाटॉमिकल चेंजेस का मतलब ब्रेन का स्ट्रक्चर में कोई ना कोई चेंजेज है, उसके वजह से Dementia कॉज हो सकता है। तो है स्लोअर ऑनसेट, इसका जो ऑनसेट होता है वो स्लो होता है, यानी कि धीरे धीरे ये स्टार्ट होता है, और ये रिवर्स इरिवर्सिबल होता है, यानी कि ये ठीक नहीं हो सकता, इरिवर्सिबल का मतलब ये होता है, ठीक है। Mistaken delirium for dementia in an older patient is a common clinical error, ठीक है। तो जो डेलीरियम फॉर Dementia यानी कि जब <clears throat> क्या होता है, जो बूढ़े लोग होते हैं तो उसमें क्या होता है, जो ये जो पर्सन होते हैं, ओल्ड पर्सन होते हैं, तो उनमें क्या होता है, डेलीरियम होगा तो उसमें क्या होगा, उसको हम क्या कर सकते हैं, Dementia में वो कर सकते हैं, यानी कि क्लिन क्लिनिकल एरर, यानी कि डॉक्टर्स भी क्या करते हैं, कभी-कभी डायग्नोज करने में कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसको डेलीरियम है कि Dementia है जो ओल्ड पर्सन में होता है, ठीक है। फिर है नो लेबोरेटरी टेस्ट, इसमें क्या होता है, कोई भी लेबोरेटरी टेस्ट नहीं होता है कैन आइडेंटिफाई, ये जो डेफिनेट करने के लिए इसको कि इसमें डेफिनेटली क्या है, इसमें किस कारण से ये कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट इम्पेयरमेंट हुआ है, यानी कि दिमागी तरीके से क्या प्रॉब्लम है, इसके लिए कोई लेबोरेटरी ऐसा टेस्ट तो नहीं है। तो through the history and physical examination, अब क्या कर सकते हैं, थॉरो हिस्ट्री, यानी कि थॉरो मतलब डिटेल, डिटेल हिस्ट्री लेनी पड़ेगी उसकी, फिजिकल एग्जामिनेशन करने पड़ेगा उसका, as well as knowledge of baseline function are essential. साथ ही उसका क्या करना पड़ेगा, जो भी उसके बेसलाइन फंक्शन यानी कि जो भी वो उसके काम होते हैं डेली लाइफ के, उसके द्वारा उसकी नॉलेज लेके ये हम कर सकते हैं आइडेंटिफाई, ठीक है। Although delirium and dementia are the consider distinct distinct disorder, they have complex inter relationship, okay. तो जब क्या होता है कि ये हालाँकि जो Dementia और जो डेलीरियम है ये कंसिडर्ड किए जाते हैं अलग अलग, यानी कि अलग डेलीरियम के अलग साइन एंड सिम्टम होते हैं, ये कॉजेज होते हैं, Dementia के अलग होते हैं, लेकिन फिर भी ये क्या होते हैं, दोनों को कॉम्प्लेक्स इंटर रिलेशनशिप, दोनों में फिर भी क्या होता है, एक जटिल कहते हैं ना कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप होता है, पहचान में नहीं आता दोनों के, कभी कभी कि डेलीरियम है कि Dementia है, कन्फ्यूजन हो जाता है, तो इसलिए ये कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप है दोनों का।
दोनों में रिलेशनशिप है। तो डिलीरियम जो होता है often develop in patient with dementia, ठीक है। तो जो डिलीरियम होता है ये कभी-कभी क्या होता है, डेवलप कब होता है उन पेशेंट में जो जिसके लिए जो कैसे कैसे होते हैं डिमेंशिया वाले, यानी कि उसको पहले क्या होगा, डिलीरियम होगा। डिलीरियम वाला जो पेशेंट होगा उसमें क्या होगा, जैसे ये है ना कॉज, ये एनाटॉमिकल प्रॉब्लम है इसमें डिमेंशिया में, सॉरी यहाँ पे देखिए आप, जो डिलीरियम है कहाँ गया ये है, ये है ना, डिलीरियम में क्या होता है कि जो पेशेंट डिमेंशिया वाले, डिमेंशिया डेवलप हो सकता है उसको, ठीक है, कभी-कभी ऐसा हो देखा गया है। It is the cause delirium super, इसको क्या बोलते हैं, जिसको डिलीरियम भी होता है और उसके बाद उसको डिमेंशिया की कॉज होने लग, प्रॉब्लम आने लगती है, तो उसको बोलते हैं delirium delirium super imposed on dementia, यानी कि डीएसडी इसको शॉर्ट में बोलते हैं, ठीक है। DSD can occur in up to 49% of patient with dementia. तो जो ये डीएसडी जो होता है ये, ये भी हो सकता है, 49% ऐसे होते हैं वो वाले पेशेंट जो कि किसके होते हैं, डिमेंशिया वाले जो होते हैं उसको ये कॉज हो सकता है, मतलब साथ ही साथ हो रहा है ना डिलीरियम भी और डिमेंशिया भी, तभी ये कॉज हो रहा है, ठीक है। डिमेंशिया के रोगियों में डिलीरियम अक्सर विकसित होता है, जैसे आपने लिखा है, ठीक है। ये जो डिलीरियम वाले पेशेंट होते हैं उसमें डिमेंशिया भी कॉज हो जाता है, तो इसी को बोलते हैं डीएसडी, ठीक है। 49% ऐसे होते हैं जिनको कि डिलीरियम होता है उसके बाद डिमेंशिया भी हो जाता है, उसी को डीएसडी बोलते हैं। ये कब होता है, ये पर्सन ऐसे होते हैं जब वो ट्रीटमेंट के लिए जाते हैं डिमेंशिया के, तो ड्यूरिंग हॉस्पिटलाइजेशन उनको दूसरा भी कॉज हो सकता है डिमेंशिया, ठीक है। Also patient with delirium have a right risk, higher risk होता है उनको, हायर रिस्क होता है डेवलप होने का डिमेंशिया, ठीक है। इसलिए जो पेशेंट होते हैं कभी-कभी जो डिलीरियम वाले पेशेंट होते हैं उनको डिमेंशिया डेवलप होने के हायर रिस्क रहता है, मतलब उनको ज़्यादा चांसेस हैं डिलीरियम होने के, ठीक है। अब देख डिमेंशिया होने के, अब देखो दोनों में डिफरेंट है, इसमें यहाँ पे करेक्टरिस्टिक्स हो जाएंगी, ये डिलीरियम के बारे में है और ये डिमेंशिया के। तो ऑनसेट कैसे होता है डिलीरियम का, ये सडन होता है, यानी कि अचानक होता है, और इस ये किसी एक पॉइंट से स्टार्ट होता है। और ये क्या होता है डिमेंशिया, इसमें ये स्लो स्लो बढ़ता रहता है और आगे को ग्रेजुअली क्या ग्रेजुअल होता रहता है, स्लो स्लो आगे ये इंक्रीज होता रहता है। और इसमें क्या होता है, अनसर्टन बिगनिंग पॉइंट, इसका कोई भी एक स्टार्टिंग पॉइंट नहीं है, मतलब कि क्या प्रॉब्लम है कहाँ से। यहाँ पे तो क्या हो सकता है कि उसको एक निश्चित बिंदु पे, क्या लिखा है ना, निश्चित बिंदु का मतलब हो गया कोई एक पॉइंट पे उसको किसी ना किसी ऐसी आ, मतलब किसी ना किसी काम में, किसी ना किसी फंक्शन में कुछ ऐसा हो सकता है, लेकिन इसमें कुछ पता नहीं चलेगा, धीरे धीरे ये होता है, ठीक है। और ड्यूरेशन क्या होता है इसका, ये होता है डे टू वीक। जो डिलीरियम होता है ये डे से वीक तक का इसका ड्यूरेशन होता है, although it may be longer, या इससे भी ज़्यादा हो सकता है। और जो डिमेंशिया होता है ये परमानेंट होता है, ठीक है। अब इसमें कॉजेज़ क्या होते हैं इनके दोनों के, तो जो डिलीरियम होता है ये कोई दूसरी कंडीशन से भी हो सकता है, जैसे हमने आगे पढ़ा था स्लाइड में कि ये इन्फेक्शन, डिहाइड्रेशन या कोई मेडिकेशन विड्रॉल करने से, जैसे अल्कोहल है ना, या फिर कुछ सर्टन मेडिकेशन जैसे कि हमने बताया था रिक्रेशनल ड्रग, सेडेटिव ड्रग, उसके वजह से भी, जैसे कि कभी आपने देखा होगा कि ऑपरेशन के बाद जो एनेस्थीसिया के बाद पर्सन जो रहते हैं पेशेंट, वो भी डिलीरियम वाली प्रॉब्लम उनमें देखने को मिलती है, लेकिन वो निकल जाती है जब दवा का इफेक्ट ख़त्म हो जाता है ना। और ये जो ये जो होती है ये कौन सी होती है, Dementia में क्या होता है, ये क्रॉनिक ब्रेन डिसऑर्डर होता है, यानी कि ब्रेन का कोई स्ट्रक्चर प्रॉब्लम या केमिकल डिसऑर्डर है ना। तो इसमें फॉर एग्जांपल हम देख सकते हैं अल्जाइमर जो कि ओल्ड एज में होता है, Dementia लो बॉडी जो हमने बोला था कि Dementia, मैंने ये भी पढ़ाया था आपको, लेवी बॉडीज हमने देखी थी कि कैसे वो अक्यूमुलेट हो जाती है, और वस्कुलर Dementia यानी कि जो वस्कुलर जो कि ब्लड हमारे ब्रेन तक पहुंचाती है उसी में कोई एबनॉर्मलिटीज हो जाती, कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाएंगी या ब्लॉकेज हो जाएगा इसके वजह से। इसका फ्यूचर अब देखिए कोर्स, कोर्स का मतलब क्या होता है कि इसकी कोर्स कैसा है, यूजुअली ये रि, रि, रिवर्सिबल है, यानी कि ये जो Dementia है इसको अगर ट्रीटमेंट प्रॉपर मिल जाए तो ये रिवर्स हो जाएगा, मतलब ठीक हो सकता है। और जो Dementia होता है इसकी धीरे धीरे ये क्या होता है, बढ़ता ही रहता है, प्रोग्रेस होता रहता है। और ये, ये जो होता है नाइट में क्या इसका इफेक्ट रहता है, ऑलमोस्ट ऑलवेज वर्स, यानी कि ये हमेशा कैसा रहता है, ख़राब ही होता रहता है। और ये वाला क्या होता है, कभी कभी रात में कभी कभी ये ख़राब दिखता है, इसका मतलब असर। और ये जो होता है इसकी अटेंशन की बात करें तो जो डेलीरियम में होता है ये ग्रेटली इम्पेयर्ड होता है, बहुत ज़्यादा ख़राब होता है। और Dementia में क्या होता है कि ये unimpaired until dementia has become severe, जब तक Dementia बहुत ज़्यादा सीवियर कंडीशन नहीं हो जाती है तब तक का ये अनइम्पेयर्ड रहता है, यानी कि थोड़ा इतना ज़्यादा ख़राब नहीं होता है, क्योंकि ये Dementia कितना ज़्यादा सीवियर है उसी से उसी पे डिपेंड करता है इसके सिम्टम भी, अटेंशन भी। फिर इसका कॉन्शियसनेस की बात करें तो जो डेलीरियम होता है इसमें ये वेरिएबली कम इम्पैक्ट रहता है, यानी कि कभी किसी में कुछ कम हो सकता है, किसी में ज़्यादा हो सकता है, या फिर ये बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकता है डेलीरियम कंडीशन के का, मतलब कॉज उसके लेवल किसी में कम किसी में ज़्यादा, या बहुत ख़राब भी हो सकता है। और जो Dementia होता है ये अनइम्पेयर्ड होता है until dementia has become severe. ये जो होता है लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस सेम इसी की तरह, जब तक Dementia बहुत ज़्यादा सीवियर नहीं होता है ये ज़्यादा ख़राब नहीं होता है, ठीक है। अब इसकी फीचर की बात करें तो यहाँ पे ओरिएंटेशन में अगर देखें कि इसका कैसा ओरिएंटेशन रहता है, टाइम और प्लेस। ओरिएंटेशन का मतलब होता है अलर्ट, कि उसको कुछ पता भी है कि नहीं है कि अपने टाइम और प्लेस का। तो इसमें क्या रहता है डेलीरियम में ये वेरीज करता है कि कितना सीवियर है उसी पर डिपेंड करेगा, कम या ज़्यादा। और ये Dementia में क्या होता है, ये इम्पेयर्ड ही रहता है, मतलब कि वो नहीं बता पाते हैं कि आज कौन सा दिन है या कौन क्या टाइम हुआ होगा, इस तरीके का, ठीक है। ये दोनों सेम ही हो रहे हैं।
फिर है यूज़ ऑफ लैंग्वेज। तो यूज़ ऑफ लैंग्वेज में क्या है कि कैसी वो लैंग्वेज रहती है डेलीरियम में। डेलीरियम में कैसी रहती है, जो लोग जिनको ये होता है वो स्लो स्पीच होती है उनकी, ठीक है, और इनकोहेरेंट रहती है, यानी कि ज़्यादा समझ में नहीं आती है और इनअप्रोप्रिएट रहती है, मतलब कि टाइम के अकॉर्डिंग वो नहीं समझ पाते कि किस समय क्या बात करनी है। और जो डिमेंशिया होता है sometime difficulty finding to right word, कभी-कभी उनको क्या होता है कि सही शब्द ढूँढने में कि किस समय कौन सा, अ, वर्ड यूज़ करना है बात करने में, वो उनको याद नहीं आता है, ठीक है। जैसे किसी चीज़ के लिए उनको कुछ चीज़ याद करना चाहेंगे कि ये ले आओ वो ले आओ, उन्हें पता ही नहीं चलेगा मुझे क्या बोलना है उस चीज़ के लिए, इस तरीके का। फिर इसकी मेमोरी की बात करें तो डेलीरियम में क्या रहता है, वही वेरीज करता है कि कैसी कंडीशन है, अगर सीवियर है कि या फिर कम है। सीवियर होगी तो बहुत ज़्यादा याददाश्त कम होगी और इसमें थोड़ी कम, इस तरीके से मतलब कम ज़्यादा हो सकती है। डिमेंशिया में क्या होता है कि इसमें मेमोरी लॉस हो जाती है, मतलब याद नहीं रहता है कुछ, स्पेशली फॉर रिसेंट, और स्पेशली रिसेंट जो रिसेंट इवेंट्स होते हैं, जैसे क्या खाया, क्या मतलब कौन सा दिन है आज, क्या डेट है, इस तरीके का। उसके बाद है फीचर की बात करें तो इसमें नीड फॉर मेडिकल अटेंशन चाहिए कि नहीं उसकी बात करें तो जो डेलीरियम होता है उसमें इमीडिएट तुरंत अगर कभी ऐसा हो रहा है तो ज़रूर जल्दी से डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। और जो डिमेंशिया होता है उसमें रिक्वायर बोथ लेस और अर्जेंटली, इसमें क्या होता है ये कम, ये भी ज़रूरी है लेकिन इसमें, अ, ऐसा ज़रूरी नहीं कि अभी जाना है, इस तरीके की बात नहीं है, लेकिन इसमें भी लेना चाहिए क्योंकि मेडिकेशन से थोड़ा ये कम हो सकते हैं लेकिन एकदम क्योर तो नहीं हो सकते हैं ना। उसके बाद है इफ़ेक्ट ऑफ ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट का क्या इफ़ेक्ट रहेगा अगर ट्रीटमेंट लिया है तो इसमें क्या होगा, यूजुअली रिवर्सेस सिम्टम, इसमें क्या होंगे जो, अ, ट्रीटमेंट अगर प्रॉपर मिल जाए, जल्दी मिल जाए तो ये ठीक हो सकता है। लेकिन जो डिमेंशिया होता है उसमें क्या होता है, ये may, uh, slow progression but can not reverse और क्योर डिसऑर्डर, इसमें स्लो रहेगा प्रोग्रेशन लेकिन ये रिकवर नहीं हो पाएगा, ठीक है। डिफरेंट आर जनरली ट्रू, इसमें डिफरेंसेस जो होते हैं सही रहते हैं जनरली, जो भी अभी हमने देखा सही है। हेल्पफुल डायग्नोस्टिकली जो भी इसको मतलब हमने अभी जो अलग-अलग जो हमने देखा था उससे हम इसको डायग्नोज करने में हेल्प मिल सकती है। और ये, अ, एक्सेप्शन आर नॉट रेयर. और जो एग्जाम्पल की हम बात करें, फॉर एग्जांपल जैसे ट्रॉमेटिक ब्रेन इंजरी है, कभी किसी की एक्सीडेंट हुआ तो उसको क्या होगा, अकर सडनली, कभी भी अचानक हो गया तो उसमें क्या होगा, रिजल्ट उसके सीवियर होंगे, यानी कि परमानेंट डिमेंशिया उसको हो सकता है, हाइपोथायरॉयडिज्म हो सकता है, प्रोड्यूस स्लो, यानी कि उसका जो, अ, ये होता है डिमेंशिया जो होता है वो क्या होगा, produce the slow slowly progress picture of of dementia but completely reversible with treatment. Completely क्या होगा, वो रिवर्स हो जाएगा ट्रीटमेंट से। Thank you guys for watching this video. Please do like, share, comment and subscribe this channel.